आसमान छूती महँगाई सारे रिकॉर्ड तोड़ती जा रही है। September महीना पिछले सात महीनों में सबसे ज्यादा महँगा था, जहाँ थोक महँगाई दर साढ़े छह फीसदी के करीब पहुँच गई है और खुदरा महँगाई दर दस फीसदी का आंकड़ा छू रही है। प्याज की कीमतें भी सत्तर रुपए के पार पहुँच गई है। तीन तस्वीरें स्क्रीन पर आपके सामने हैं, चाहे प्याज की बात कीजिए, फलों की बात कीजिए, दूध की बात कीजिए, सब कुछ महँगा, यानी कुल मिलाकर आपकी लाइफ महँगी हो गई है। दिवाली से पहले ही ये महँगाई बॉम्ब सबको परेशान करने वाला, रुलाने वाला साबित हो रहा है। देखिए ऊपर जरा एक एक सब्जी की कीमत हम आपको बता रहे हैं कि अक्टूबर में क्या थी और अब अगस्त में क्या हो गई है, अगस्त में क्या थी और अक्टूबर में क्या हो गई है। कोई भी सब्जी खरीदने जाइए, प्याज तो आँसू निकाल ही रहा है और ये खून के आँसू निकल रहे हैं। आलू से लेकर, आलू तो सब्जियों का राजा इसलिए कहा जाता है कि हर सब्जी में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आलू भी महँगा हो गया है। आपकी थाली की साइज धीरे धीरे छोटी होती चली जा रही है, उसमें चीजें कम होती जा रही है। क्यों? क्योंकि आपकी जेब पर असर डाल रही है। ये महँगाई रुला रही है। दिवाली से पहले आप अंदाजा लगाइए, चाहे आपको दूध खरीदना हो, चाहे वो फल और सब्जी हो, सब कुछ महँगा। डीजल के दाम में जब बढ़ोतरी हुई थी, इस बात का अंदाजा लगा है, लगाया ही जा रहा था, क्योंकि ये तमाम चीजें ट्रांसपोर्टेशन से सीधी जुड़ी हुई होती है, डायरेक्टली जुड़ी हुई होती है। अगर उसकी कीमत में इजाफा होगा तो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस बढ़ेंगे, और अगर ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस बढ़ेंगे तो जाहिर सी बात है जो एंड या एमआरपी होगी उसमें वृद्धि होनी ही होनी है। और यही चीज फिर देखने को मिल रही है। September में रिकॉर्ड तोड़ महँगाई है। आपको मैंने पूरा आंकड़ा बताया कि कैसे लगातार ये ग्राफ बढ़ता चला जा रहा है और सरकार वादे पर वादे कर रही है कि अभी महँगाई में कमी हो जाएगी, महँगाई दर कम हो जाएगी, परेशानी सारी की सारी खत्म हो जाएगी, लेकिन पिछले सात महीनों में सबसे ज्यादा September का महीना महँगा साबित हुआ है। थोक महँगाई दर साढ़े छह फीसदी, खुदरा महँगाई दर दस फीसदी का आंकड़ा छू चुकी है। इस पूरे मसले पर बातचीत करने के लिए जी मीडिया संवाददाता पवन नारा हमारे साथ जुड़ गए हैं। पवन, ये महँगाई कब तक रुलाने वाली है? दिवाली आने वाली है, तमाम तरीके की चीजें अब उस पर कहीं ना कहीं रोक, क्योंकि हर चीज महँगी होती चली जा रही है।
जी बिल्कुल ठीक कहा आपने। त्योहारी सीजन में जो जोश होता है उसको कहीं ना कहीं ठंडा कर रही है गर्मी, ये ये महँगाई जो है, क्योंकि लगातार जो है दाम बढ़ते जा रहे हैं। अमूल ने दिल्ली एनसीआर में दूध के दाम दो रुपये लीटर तक बढ़ा दिए हैं। इसके अलावा सब्जियों के जो दाम हैं उसकी वजह से भी महँगाई की आग लगी हुई है। यानी जिस त्योहारी सीजन में लोगों में जोश होता है त्यौहार मनाने का, कुछ खर्च करने का, लेकिन जिस तरह से लगातार महँगाई बढ़ रही है तो उसे देखकर लगता है कि लोगों के पास जब आम जिंदगी की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए पैसे नहीं है तो त्योहार क्या है।
पवन, वजह क्या है, वजह क्या है ये मैं समझने की कोशिश करूँगी, लेकिन लेकिन उससे पहले चूँकि दूध का आपने जिक्र किया है और सुबह से Zee News आपको लगातार बता रहा है कि कैसे अब आपकी चाय जो है वो कड़क हो जाएगी, खासकर दिल्ली एनसीआर में जो रहते हैं, इसलिए क्योंकि दूध में अमूल जो है उसने अपने दूध के दाम दो रुपए प्रति लीटर बढ़ा दिए हैं। देखिए,
दिवाली से ऐन पहले अमूल ने महँगाई का जोरदार झटका दिया है अपने ग्राहकों को। मंगलवार सुबह से अमूल गोल्ड के एक लीटर पर आपको बयालीस की जगह चौवालीस रुपए देने पड़ेंगे। वहीं अमूल ताजा यानी टोन्ड मिल्क पड़ेगा बत्तीस की बजाय चौंतीस रुपए का। अमूल मिल्क की टॉप क्वालिटी यानी अमूल डायमंड ही है जिस पर सिर्फ एक रुपए बढ़ाए गए हैं। अभी पैंतालीस का है, अब छियालीस रुपए लीटर पड़ेगा।
किसान की लागत बढ़ जाती है। अगर देखा जाए तो इस साल जो बरसात काफ़ी लंबे टाइम तक हुई और एक्सटेंडेड रही एक डेढ़ महीना, उसके कारण ग्रीन फॉडर, हरा चारा और सूखे चारे की दिक्कत है। भाव तीस टका बढ़ गए हैं।
अमूल ने एक साल के भीतर दूसरी बार दूध के दाम बढ़ाए हैं। वहीं इसके पीछे भारी बारिश के कारण चारे की कमी बताया जा रहा है।
हर चीज़ में कटौती करनी पड़ती है, खाने पीने की चीज़ों में, बच्चों की, बच्चों को अगर दो दो तीन तीन बच्चे हैं उसकी हर चीज़ में।
इतना मुश्किल हो गया है कि मतलब अगर हम दूध खरीदने भी जाते हैं तो कम से कम बत्तीस रुपये अगर हमारे पास अगर पचास रुपये लेके चलेंगे तो बत्तीस का तो दूध ही आ गया।
वहीं इस महीने अन्य चीजों में 18 प्रतिशत कीमतों में इजाफा हुआ है। अमूल और मदर डेयरी में दाम बढ़ाने की होड़ लंबे समय से मची हुई है। बढ़ोतरी दिवाली से ठीक पहले हुई है, तो इशारा साफ है कि आने वाले दिनों में मावे, खोए और मिठाई के दाम भी आपकी जेब हिला सकते हैं। दिल्ली से अमित देशमुख, सुमंत कुमार के साथ उमंग सोनी, जी मीडिया, आणंद, गुजरात।
ये महँगाई डायन क्यों खाई जा रही है ये समझाने के लिए पवन नारा हमारे साथ बने हुए हैं। पवन, बहुत पूछ लिया कि महँगाई बढ़ती जा रही है, परेशानी हो रही है, सवाल सीधा सा है, ये कब तक थम जाएगी? ये महँगाई का जो ग्राफ है ये नीचे कब आएगा? अब तो हर कोई यही जानना चाह रहा है।
जी बिल्कुल ठीक कहा आपने, हर कोई ये जानना चाह रहा है कि महँगाई कब रुकेगी, लेकिन ये महँगाई कब रुकेगी इस सवाल का जवाब शायद किसी के पास नहीं, क्योंकि हम अक्सर सुनते हैं, हमारे प्रधानमंत्री अर्थशास्त्री हैं, वो अक्सर कहते हैं कि महँगाई कम हो जाएगी, लेकिन हमें याद नहीं आता कि पिछला जब उन्होंने वादा किया था उसके बाद कब महँगाई खत्म हुई है। और ये लगातार समस्या बनी हुई है महँगाई की, चाहे वो Wholesale प्राइस इंडेक्स हो या Retail प्राइस इंडेक्स हो, दोनों ही मोर्चों पर महँगाई बनी हुई है। और जिस तरह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इकोनॉमिक स्लो डाउन या आर्थिक मंदी के जो संकेत मिल रहे हैं, उससे जोश पहले ही से खत्म है। और जब भारतीय अर्थव्यवस्था में इस तरह से महँगाई जारी रहेगी तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि RBI भी कहीं ना कहीं इंटरेस्ट रेट ऊपर रखेगी। यानी कुल मिलाकर जो माहौल है वो महँगाई का बना रहेगा। और कब खत्म होगी महँगाई या कम होगी महँगाई, बड़ा मुश्किल सवाल है जिसका जवाब इतना आसान नहीं।
अच्छा, आप तो इसे बहुत क्लोजली कवर करते हैं और चाहे वो मार्केट की बात हो या बिजनेस की बात हो, अगर उस लिहाज से भी मैं जानना और समझना चाहूं तो आपको क्या लगता है कि क्या चीजें हैं जो इस चीज को आगे एक्सेलरेट कर रही हैं और कौन सी वो चीजें हैं जो करने से हो सकता है कि महंगाई कम हो, और, और ये आ, सारी की सारी चीजें हैं जो है वो सरकार के पल्ले क्यों नहीं पड़ती है, क्यों समझ में नहीं आती?
जी, जहां तक बात है, सीधा सा मार्केट का रूल बताया जाता है डिमांड एंड सप्लाई। कहा जा रहा है कि फलों और सब्जियों की सप्लाई प्रभावित हुई है क्योंकि पिछले दिनों जिस तरह से प्याज के दाम बढ़े थे, प्याज की जो पिछला सीज़न था वो इतना बढ़िया नहीं रहा था और भारत ने प्याज पाकिस्तान को एक्सपोर्ट कर दिया था, जिसकी वजह से घरेलू बाजार में प्याज की कमी हो गई थी और हमें तेज़ दाम सहने पड़े थे।
हम्म हम्म
और जब तक अगली फसल नहीं आएगी तब तक प्याज और सब्जियों के दाम तेज बने रहेंगे।
यानी ये चक्र डिमांड और सप्लाई का है, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि इस डिमांड और सप्लाई में थोड़ा सा सरकार आ जाए और हमें थोड़ा सा ये महसूस करवा दे कि महंगाई डायन नहीं है और इसको जल्द से जल्द खत्म कर दिया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया पवन तमाम जानकारी के लिए।